नमस्कार वन इंडिया हिंदी में आपका स्वागत है। कि JEE 2020 परिक्षा आयोजित करने वाली संस्था। IIT दिली ने परिक्षा का आयोजन 27 सितंबर 2020 को किया जाना है। JEE Advance 2020 की परिक्षा दो शिफ्ट में आयोजित की जाएगी। पहला पेपर सुभा 9 बजे से 12 बजे तक जबकि दूसरा पेपर दुपहर बाद धाई बजे से शाम 5 बजे तक आयोजित किया जाएगा। इस परिक्षा के माध्यम से देश भर के 23 IIT की 11,000 से अधिक सीटों में दाखिले होंगे। जिन कैंडिडेट्स को परिक्षा में शामिल होना है वो एड्मिट कार्ड को आगे बताएं गए तरीके से डाउनलोड कर सकते हैं। सबसे पहले JEE की ओफिशल वेबसाइट jeeadv.ac.in पर जाएं फिर होमपेज पर आने पर JEE Advanced Admit Card पर क्लिक करना होगा। इसके बाद अब आपसे आपकी परसनल डिटेल जैसे रजिस्ट्रेशन नमबर या फिर जन्मतिती मांगी जाएगी। फिर आपको अपनी डिटेल से भर कर सब्मिट करनी है। इसके बाद आपका Admit Card ओपन हो जाएगा और अब आप इसे प्रिंट करवा सकते हैं। या फिर डाउनलोड भी कर सकते हैं। आपको बता दें कि JEE Advanced के लिए क्वालिफाई करने वाले स्टूडेंट्स में से सिर्फ 64% छात्रों ने ही JEE Advanced 2020 परिक्षा के लिए रजिस्ट्रेशन करवाया है। नियम के मताबिक JEE में परिक्षा के टॉप 5,45,000 स्टूडेंट्स JEE Advanced परिक्षा में बैठने के लिए योग्य होते हैं। लेकिन इस बार सिर्फ 1,60,000 स्टूडेंट्स ने ही JEE Advanced के लिए रजिस्ट्रेशन करवाया है। फिल्हाल इस खबर में इतना ही देश और दुनिया के तमाम खबरों के लिए आप बने रहे है वन इंडिया हिंदी के साथ।